ऑल राइट, हाय एवरीवन, बहुत टाइम बाद हम एक बहुत ही अच्छा वीडियो और बहुत ही अच्छा डिस्कशन करेंगे और ये वीडियो आपके लिए समझना बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ, अगर आप मेरे कुछ पुराने वीडियोस को टिप्स जो मैंने दिए हैं वो एग्जैक्टली ऐसे के ऐसे फॉलो करना स्टार्ट करोगे तो हो सकता है कि आपका GATE exam में आप क्वालिफाइंग मार्क्स भी ना स्कोर करो। जो मैं चीज़ें बता रहा हूँ वो थोड़ी डरावनी लगेगी, पर हाँ, ये बताना बहुत इंपॉर्टेंट है। जैसे जो चीज़ें मैंने नवंबर मंथ में बताई थी वो नवंबर से लेके GATE exam तक जितना टाइम है उसके हिसाब से बताई थी। जो चीज़ें मैं अभी बताऊंगा, अभी से लेके GATE exam तक जो टाइम बचा है उसके हिसाब से बताऊंगा। जो स्टूडेंट दो साल के लिए प्रिपेयर कर रहा है, जो स्टूडेंट एक साल के लिए प्रिपेयर कर रहा है और जो अभी आठ महीने के लिए प्रिपेयर करेंगे फ्रेश, सबका स्ट्रेटेजी सेम हो सकता है क्या? क्योंकि सबके पास तो अलग अलग टाइम प्रेजेंट है ना, तो सबका स्ट्रेटेजी कैसे सेम हो सकता है? तो हर कोई अपने पास जितना टाइम बचा है उसके हिसाब से उनका प्रिपरेशन होना चाहिए। पर आपको देखने होते हैं किसी के भी वीडियोस, कभी भी अपलोड किए हुए वीडियोस, इस वजह से आप मिसगाइडेड रहते हो। एक जब भी टॉपर वीडियो बनाता है GATE exam के तुरंत बाद, वो अपना जर्नी शेयर करता है कि उसका GATE एग्जामिनेशन में कैसे रैंक आया। पर आप उसे आठ महीने पहले फॉलो करना स्टार्ट करोगे, जो जो चीज़ें उसने बताई है सब कुछ फॉलो करना स्टार्ट करोगे, तो हो सकता है कि जनवरी मंथ में आपको रियलाइज हो कि जनवरी मंथ भी आपका सिलेबस कंप्लीशन में ही जाने वाला है और फिर भी शायद से आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा। क्योंकि कोई टॉपर ने हो सकता है दो साल प्रिपरेशन करके रैंक निकाला हो, कोई टॉपर ने तीन साल प्रिपरेशन करके रैंक निकाला हो। जैसे मेरा ही एग्जाम्पल लेता हूं, मैं अक्टूबर नवंबर में GATE exam strategy का वीडियो बनाया हूं और उस वीडियो में मैंने क्लियर कट बताया कि आपको बिट्स एंड बाइट्स का बुक आप सॉल्व कर सकते हो। तो वो उस टाइम के हिसाब से था, क्योंकि अक्टूबर से लेकर नेक्स्ट साल का फरवरी मंथ एक साल से भी ज्यादा टाइम है। तो कोई एक्स्ट्रा मटेरियल भी सॉल्व कर रहा है एक एक सब्जेक्ट के लिए तो भी उसके पास बहुत ज्यादा टाइम है। अभी मैं बात करूं, आपके पास सिर्फ आठ महीने हैं अगर आप जीरो से प्रिपरेशन स्टार्ट करोगे, और आपके पास दस से ग्यारह सब्जेक्ट्स हैं। अगर आप एक सब्जेक्ट के लिए सब कुछ करना स्टार्ट करोगे तो इवेंचुअली आपको दिसंबर में रियलाइज होगा कि आपके पास टाइम ही नहीं बचा है कुछ सब्जेक्ट्स प्रिपेयर करने के लिए। तो GATE exam कैसा एग्जाम है सर? दस सब्जेक्ट्स एक साथ आते हैं और दस सब्जेक्ट्स एक साथ प्रैक्टिस करने के लिए जनवरी का मंथ हमें सेपरेट रखना होता है मॉक टेस्ट के प्रैक्टिस के लिए। जनवरी के मंथ में आप सिलेबस करते नहीं रह सकते सर, हमें मॉक टेस्ट देना होता है।
तो जो कोई एक सब्जेक्ट के लिए डीपीपी सॉल्व कर रहा है, पीपीपी सॉल्व कर रहा है, बिट्स एंड बाइट्स सॉल्व कर रहा है मेरे पुराने वीडियोस देखकर, पीवाईक्यू का बुक सॉल्व करना कंपलसरी है, और, और भी कुछ मटेरियल सॉल्व कर रहा हो सकता है, सब्जेक्ट टेस्ट के वीडियोस दे रहे हैं क्योंकि टॉपर ने बताया कि सब्जेक्ट टेस्ट देना बहुत इंपॉर्टेंट है। पर हर कोई अपना एक्सपीरियंस शेयर कर रहा है। आपके पास जितना टाइम बचा है उसके स्पेसिफिक आपको गाइडेंस कोई नहीं कर रहा है। मुझे बहुत लोग बताते हैं कि एक साल की स्ट्रेटेजी क्यों बनाते हो, द-, दस महीने की स्ट्रेटेजी क्यों बनाते हो, आठ महीने की स्ट्रेटेजी क्यों बनाते हो। मतलब हर, हर नए नए महीने में नया नया स्ट्रेटेजी का वीडियो की ज़रूरत ही क्या है? ज़रूरत इसलिए ही है क्योंकि सबका स्ट्रेटेजी सेम नहीं हो सकता। मेरे पुराने कंसल्टेशन के स्टूडेंट्स को मैंने बिट्स एंड बाइट्स सॉल्व करने के लिए भी मोटिवेट किया है, पर जो अभी मुझे कंसल्टेशन में स्टूडेंट्स एनरोल करते हैं उन्हें मैं सिर्फ बोलता हूँ लेक्चर्स देखो, हर एक चैप्टर के वीडियोस देखने के बाद, नोटबुक बनाने के बाद उस चैप्टर के पीवाईक्यू सॉल्व करो और रिवीजन पे फोकस करो। आप सब्जेक्ट टेस्ट देने का आपके पास टाइम नहीं बचेगा, आपके पास एक्स्ट्रा वर्कबुक सॉल्व करने का टाइम अभी नहीं बचेगा। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, नेसेसरी चीजें करते हैं। नेसेसरी चीजें क्या है सर? वीडियो लेक्चर्स देखना, पीवाईक्यू क्वेश्चन सॉल्व करना, रिवीजन करना। ऐसे करके हमें सिलेबस कंप्लीट करना है रिवीजन के साथ। और अगर एक्चुअल में उतना ज्यादा टाइम है तो दिसंबर में भी मिलेगा ही ना वो टाइम, पर अगर टाइम नहीं बचा तो क्या? इसलिए सबसे पहले नेसेसरी चीजें करनी होती है सारे सब्जेक्ट्स के लिए, ताकि सिलेबस का कवरेज हम पूरा कर सके, ताकि किसी भी सब्जेक्ट में आसान क्वेश्चन आए तो वो मेरे से स्किप नहीं होना चाहिए। आप एक सब्जेक्ट में एक्सेलेंस अचीव कर लोगे, आप सोच रहे हो कि मेरे पीवाईक्यू क्वेश्चंस नहीं सॉल्व कर रहे, मुझे कुछ एक्स्ट्रा मटेरियल सॉल्व करना है। आपने एक सब्जेक्ट में तो एक्सेलेंस अचीव कर लिया, पर आप सारा सिलेबस नहीं कंप्लीट कर पाए GATE exam से पहले, तो ये अच्छा सिचुएशन नहीं है, क्योंकि आपने जो सब्जेक्ट प्रिपेयर किया हो सकता है उसमें से डिफिकल्ट क्वेश्चन आए, जो आपके सब्जेक्ट्स रह गए थे उसमें से आसान क्वेश्चन आ गए, तो बाकी लोग तो आसान क्वेश्चन सॉल्व करके आ जाएँगे ना, और डिफिकल्ट क्वेश्चन तो आपके लिए भी डिफिकल्ट था फिर। इसलिए GATE exam में उन बच्चों का रैंक आता है जो ये नीचे नीचे जा रहे हैं क्या, ठीक है, इसलिए मैं बताता हूं GATE exam में उन बच्चों का रैंक आता है जो सारे subjects at least average level पे लेके जाते हैं, ताकि आसान क्वेश्चन उनसे स्किप ना हो, एवरेज लेवल के क्वेश्चंस उनसे स्किप ना हो, क्योंकि डिफिकल्ट क्वेश्चन सबके लिए डिफिकल्ट है।
कुछ लोग टीचर्स को भी नाम रखते कि इन टीचर्स ने ज़्यादा घंटे का पढ़ाया नहीं है, उस टीचर ने 100 घंटे का पढ़ाया, उस टीचर ने 150 घंटे का पढ़ाया। पर शायद से आपको अंदाज़ा नहीं लग रहा है, जो एक्चुअल में एक्सपीरियंस टीचर है ना, जो सालों से GATE exam के लिए गाइड कर रहे हैं, वो शॉर्ट रखते हैं अपना ड्यूरेशन, ताकि उनके दिमाग में ऐसा होता है कि एक, एक सब्जेक्ट का पीएचडी का रिटन टेस्ट नहीं हो रहा है, GATE exam के लिए हम प्रिपेयर करा रहे हैं, 10 सब्जेक्ट्स 11 सब्जेक्ट्स एक साथ आने वाले हैं, तो सिलेबस तो एटलीस्ट कंप्लीट करना है ना रिवीजन के साथ स्टूडेंट को, कि एक ही सब्जेक्ट में एक्सेलेंस अचीव करना है, मुझे अपना बताना है कि मैं कितना ग्रेट हूं इस सब्जेक्ट में। ऐसे भी कुछ टीचर्स होते हैं ऑनलाइन की दुनिया में। तो देखो, मैं वापस बता रहा हूं, किसी सब्जेक्ट में आपका टोटल अंडरस्टैंडिंग नहीं डेवलप हुआ, कोई प्रॉब्लम नहीं है, मल्टीपल टाइम रिवीजन से वो अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो जाएगा। पर अगर आप एक ही सब्जेक्ट के लिए डीपीपी सॉल्व कर रहे हो, ये बुक सॉल्व कर रहे हो, वो बुक सॉल्व कर रहे हो, सब्जेक्ट टेस्ट देने के पीछे जा रहे हो, ऐसे आपने एक सब्जेक्ट के लिए 2 महीना लगा दिया, 1.5 महीने से ज़्यादा महीना लगा दिया, तो आपका सिलेबस कंप्लीट नहीं होगा, क्योंकि GATE exam में 11 सब्जेक्ट्स होते हैं, कुछ ब्रांचेस में ज़्यादा भी सब्जेक्ट्स होते हैं। तो मैं ये वीडियो आपको, आपको अवेयर करने के लिए बना रहा हूँ कि GATE एग्जामिनेशन को समझो। हर किसी का स्ट्रेटेजी सेम नहीं हो सकता। आप मेरे पुराने वीडियोस देखोगे, मैं वहां पे बिट्स एंड बाइट्स सॉल्व करो, बिट्स एंड बाइट्स सॉल्व करो बता रहा हूं। मेरे अभी के वीडियोस देखोगे, मैं यहाँ पे पीवाईक्यू की बुक की बातें कर रहा हूं सिर्फ, क्योंकि टाइम ही उतना अवेलेबल है। लेक्चर्स, अगर कोई जीरो से प्रिपरेशन स्टार्ट कर रहा है ना, याद रखो जीरो से प्रिपरेशन, तो उसको सारे सब्जेक्ट्स के लेक्चर्स खत्म करना, पीवाईक्यू क्वेश्चन सॉल्व करना विथ रिवीजन, ये भी बहुत चैलेंजिंग काम है अगर आप 7-8 घंटे पढ़ रहे हो। और ऑन एवरेज एक ह्यूमन चार सात आठ घंटे ही पढ़ सकता है अगर उसे कंसिस्टेंटली रहना है तो। तो मेरे हिसाब से मेरा मैसेज बहुत ही क्लियर है, कभी भी किसी टॉपर का वीडियो देखकर वो फॉलो करने के लिए जाओ मत। आपके पास कितना टाइम बचा है उसके हिसाब से आपका स्ट्रेटेजी होता है। जैसे अभी 8 महीने बाकी है तो आप लेक्चर्स पे फोकस करो, उस चैप्टर के बाद उसके पीवाईक्यू क्वेश्चन सॉल्व करो और रिवीजन थोड़ा अच्छा रखो, तो आपने मिनिमम चीजें, मिनिमम चीजों को भी मैक्सिमम यूटिलाइज करना सीख लिया है। नहीं तो होगा क्या कि आप एक सब्जेक्ट के बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व कर रहे हो और जनवरी में आपको रियलाइज हुआ कि आपके 3-4 सब्जेक्ट्स पेंडिंग है और वो 3-4 सब्जेक्ट्स GATE exam में आसान आए, जो आपने सब्जेक्ट्स के वो GATE exam में डिफिकल्ट आ गए, तो आपका रैंक नहीं आ पाएगा। ठीक है, तो थोड़ा GATE एग्जामिनेशन को समझो, हम क्या कर रहे हैं वो समझो और उसके हिसाब से प्रिपेयर करो। ये वीडियो आपको अवेयर करने के लिए, आपको डराने के लिए नहीं है, क्योंकि बाद में बता के कुछ मीनिंग नहीं होगा। तो अगर आप मेरे कंसल्टेशन के हो तो आपको अभी अंडरस्टैंडिंग भी डेवलप हो गई होगी कि मैं ऐसा क्यों बताता हूँ। मेरे कंसल्टेशन में जब आप एनरोल करते हो उसके हिसाब से आपको मैं बताता हूँ।
ठीक है, तो मैं होप कर रहा हूँ आपको चीज़ें क्लियर है। और ये माइक बार बार नीचे भी जा रहा है, वेट झेल नहीं पा रहा है, चीज़ें पुरानी हो गई है। तो मैं अपना WhatsApp का नंबर डिस्क्रिप्शन में लिखा होगा, स्क्रीन पे भी आता होगा। अगर आप मेरे कंसल्टेशन में एनरोल करना चाहते हो, सिर्फ वन ट्रिपल नाइन फीस होती है हमारे एक साल की। एक्चुअल में जेब से पैसे डाल के टीचिंग असिस्टेंट को देना पड़ रहा है पैसे अभी के टाइम पे, क्योंकि किसी ब्रांच में बहुत कम स्टूडेंट है, किसी ब्रांच में थोड़े अच्छे स्टूडेंट है। पर ठीक है, अभी मैंने स्टूडेंट्स को प्रॉमिस किया है तो करना पड़ेगा मुझे। अगर आप इंटरेस्टेड हो, मेरे कंसल्टेशन में नेक्स्ट लेवल का प्रिपरेशन होता है, सिर्फ वन ट्रिपल नाइन फीस है और आपका पूरा एक साल अच्छे से मैं मैनेज करूँगा। और एक्चुअल में सिलेबस कंप्लीट करना डिफ़िकल्ट होता है, पर हम उसे मैक्सिमम कोशिश करेंगे। ये कोई कोचिंग वाला आपको बताता नहीं कि डिफ़िकल्ट होता है, बहुत आसान होता है ऐसा बता के बेचेंगे, पर मैं आपको बताना चाहता हूँ कि डिफ़िकल्ट होता है और उसमें मैं आपको मदद करूँगा। ठीक है, डिफ़िकल्ट काम है इसलिए मैं आपको मदद करने आया हूँ। तो आ, थोड़ा सेटअप चेंज हो चुका है और तो आपको अगर अच्छा लग रहा है तो वही बता सकते हो वीडियोस में, आ, कमेंट में बता सकते हो, वीडियो में कैसी बताओगे। तो इतना ही था इस वीडियो में, हम फिर मिलेंगे किसी वीडियो के साथ। Till then.